Kejriwal के जितने करीबी हैं, सबकी मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। एक तरफ जहां शराब नीति मामले ने खुद Kejriwal का जीना हराम कर दिया है, तो वहीं वो ED से भागते नजर भी आ रहे हैं। दूसरी तरफ उनके करीबियों में दहशत का माहौल भी कायम हो गया है। यानी कि Kejriwal तो डूब ही रहे हैं, लेकिन उनके करीबी भी डूबते नजर आ रहे हैं, क्योंकि एक के बाद एक अब जांच एजेंसी का हंटर इन पर तेजी से चल रहा है। अब दिल्ली शराब घोटाले को लेकर सीबीआई और ED की जांच कई बड़े राजनेताओं तक पहुंच चुकी है, जिसने सबकी नींदें हराम कर दी हैं। Kejriwal के करीबियों पर तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं। ED के तगड़े एक्शन से आखिर क्यों मचा बवाल? दिल्ली शराब घोटाले में कैसे हुई बड़ी कार्रवाई? क्यों केसीआर की बेटी को ED ने किया गिरफ्तार? सीएम Kejriwal की हालत क्यों हुई खराब? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और Kejriwal के चहेतों की टेंशन बढ़ा दी है। दरअसल Kejriwal को कैसे लगा Court से झटका, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ED के तगड़े एक्शन की। तेलंगाना के पूर्व सीएम केसीआर की बेटी और एमएलसी के Kavita को परिवर्तन निर्देशालय यानी कि ED ने गिरफ्तार कर लिया है और उन्हें दिल्ली लाया गया। ED ने कल ही बीआरएस नेता के हैदराबाद स्थित घर पर छापेमारी की थी। इससे पहले ED की टीम ने हैदराबाद में के Kavita के आवास पर छापेमारी की थी। इस दौरान ED की टीम के साथ इनकम टैक्स के अधिकारी भी मौजूद थे। इतना ही नहीं, ED की टीम के साथ बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी भी थे। रेड के पहले के Kavita जांच एजेंसी के कई Summon को ठुकराते हुए पेश नहीं हुई थी, यानी कि वो ED के समनों को अनदेखा करती रही। इससे पहले दिल्ली आबकारी नीति से जुड़े मामले में ED ने के Kavita से पूछताछ भी की थी। ED ने दावा किया था कि के Kavita शराब कारोबारियों की लॉबी साउथ ग्रुप से जुड़ी हुई थी, जो 2021 से 22 के दिल्ली आबकारी नीति में एक बड़ी भूमिका निभाने की कोशिश कर रही थी। ED ने पिछले साल पहली बार के Kavita को अपने संचार प्रमुख Vijay Nair के साथ कथित संबंध के मामले में Summon भेजा था। आरोप है कि के Kavita लगातार नायर के संपर्क में थी। Vijay Nair नीतियों के निर्माण और क्रियान्वयन के दौरान शराब उद्योग के व्यवसायों और राजनेताओं से जुड़ा था। Vijay Nair को जांच एजेंसी ने दिल्ली की शराब नीति में कथित घोटाले के आरोप में गिरफ्तार किया था। इससे पहले के Kavita ने अपने पूर्व चार्टेड अकाउंटेंट Buchi Babu Gorantla Ramachandra Pillai का लिखित बयान जारी किया था, जो नायर और अन्य के साथ विभिन्न बैठकों में उनके साथ जाते थे। केंद्रीय जांच बोर्ड ने Buchi Babu को फरवरी में गिरफ्तार किया था, जबकि पिल्लई को ED ने पिछले साल मार्च में गिरफ्तार किया था। वहीं ED को दिए बयान में Buchi Babu ने माना था कि के Kavita की दिल्ली के सीएम अरविंद Kejriwal और पूर्व Deputy CM Manish Sisodia के साथ राजनीतिक गठजोड़ था। Buchi Babu ने यह भी माना था कि के Kavita March 2021 में Vijay Nair से मिली थी। दरअसल Kejriwal सरकार ने 17 नवंबर 2021 को दिल्ली में नई शराब नीति को लागू किया था। सरकार ने तर्क दिया था कि इस नीति से रेवेन्यू बढ़ेगा और ब्लैक मार्केटिंग पर भी लगाम लगेगी और ये ग्राहकों के लिए भी नीति फायदेमंद होगी। हालांकि ये नीति जल्द ही विवादों में आ गई और इसमें घोटाले के आरोप लगे। 30 जुलाई को Kejriwal सरकार ने इसे वापस ले लिया था। दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना को आरोपों की एक रिपोर्ट भी सौंप दी थी। रिपोर्ट में आरोप लगाया गया था कि नीति को गलत तरीके से तैयार किया गया और इसे लागू किया गया, जिससे शराब कारोबारियों को अनुचित लाभ पहुंचाया गया। इसके बाद इस मामले में सीबीआई जांच के आदेश दिए गए। ED आबकारी नीति में मनी लॉन्ड्रिंग एंगल की जांच कर रही है। वहीं रिपोर्ट में आरोप लगाया गया कि नीति को गलत तरीके से तैयार किया गया और कारोबारियों को अनुचित लाभ पहुंचाया गया था। इसके बाद इस मामले में सीबीआई जांच के आदेश भी दिए गए। इस मामले में जांच एजेंसी ने दिल्ली के पूर्व Deputy CM Manish Sisodia और आप सांसद संजय सिंह को गिरफ्तार कर लिया था। फिलहाल वो जेल में हैं। मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद Kejriwal को भी बड़ा झटका लगा है। दरअसल दिल्ली की राउज एवेन्यू Court ने ED के Summon को नजरअंदाज करने के लिए अरविंद Kejriwal के खिलाफ कार्रवाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। Court ने Kejriwal से कहा कि मजिस्ट्रेट Court में वो व्यक्तिगत रूप से पेशी में छूट पाने के लिए वहीं पर अर्जी लगाए। इससे पहले ED की शिकायत पर मजिस्ट्रेट Court ने Kejriwal को 16 मार्च यानी कि आज पेशी के लिए Summon जारी किया था। मजिस्ट्रेट Court ने आज मामले की सुनवाई करते हुए, जिसमें ED के Summon को ठुकराने पर Kejriwal को Court ने फाइन लगाया और जमानत दी। पर अब Kejriwal के लिए मुसीबत बढ़ चुकी है, क्योंकि अब ED अरविंद Kejriwal को नवा Summon भेज सकती है और Kejriwal को इस पर पेश होना होगा, शराब घोटाले के सवालों का जवाब देना होगा। वैसे भी के Kavita की गिरफ्तारी से इस बात को नकारा नहीं जा सकता कि दिल्ली का आबकारी घोटाला काफी बड़ा है, जिसमें तमाम विपक्ष के मंत्री भी शामिल हैं और अरविंद Kejriwal शराब घोटाले को झूठा बताते नजर आए। अब अरविंद Kejriwal को इस बात का भी अंदेशा हो चुका है कि उनकी गिरफ्तारी तय है। ऐसे में सूत्रों की माने तो अरविंद Kejriwal जेल जाने से पहले अपना CM पद से इस्तीफा भी दे सकते हैं और कयास लगाए जा रहे हैं कि sunita kejriwal यानी कि अरविंद Kejriwal की पत्नी को वो CM पद पर बिठा सकते हैं। अब देखना होगा कि पार्टी में अरविंद Kejriwal के इस फैसले पर बाकी कार्यकर्ताओं का क्या रिएक्शन आता है। वैसे आपकी राय क्या है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।